हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। आज मैं लेकर आ गई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो कि इंस्टेंट बन जाती है। मतलब ये एक फ्लेवरफुल डोसा की रेसिपी है जो कि फुल ऑफ वेजीज और टेस्ट एकदम बढ़िया। मतलब कुछ भी इसके साथ बनाना नहीं पड़ेगा आपको, सिर्फ आप एक सॉस या चटनी के साथ इसे खा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं और टिफ़िन या लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये बहुत ही आसान है, मतलब कोई डोसा बैटर नहीं बनाना, कोई फर्मेंटेशन नहीं करनी, बिना दही, बिना ईनो, सोडा कुछ भी नहीं यूज़ करना। तो हम ले लेंगे दो मीडियम साइज़ के आलू इस तरीके से क्यूब्स में कटे हुए और तीन बड़े चम्मच सूजी हम ले लेंगे। सूजी और आलू को मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल देंगे, दो बड़े चम्मच पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। इस तरीके का हमें बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बना लेना है। बस इस तरीके से बनाकर इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो बोल में डाल दीजिए। अब बाकी की चीज़ें हम डालेंगे। तो थोड़ा जो जार में लगा है उसको भी दो तो तीन चम्मच पानी डालकर अच्छे से घुमाकर डाल दीजिए, बाकी कुछ नहीं करना ज़्यादा। दो हरी मिर्चें काट के डाल दीजिए, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए डाल रहे हो तो हरी मिर्चें स्किप कर दीजिए। थोड़ी सी प्याज, घिसा हुआ कैरेट, थोड़ा सा टमाटर, बहुत महीन कटा हुआ, थोड़ा ही टमाटर लेना है क्योंकि टमाटर जो है पानी रिलीज़ करता है तो टमाटर कम ही लेना है। तो एक स्टिक करी पत्ता कट करके डाल दीजिए, थोड़ा सा धनिया और जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है अचार का मसाला वो भी इसमें जाएगा और आधा चम्मच नमक डाल दीजिए बस। अब ये बैटर इंस्टेंट बनकर तैयार हो गया है और एकदम आसान सी रेसिपी है, बिल्कुल झटपट से बन जाने वाली। मतलब कुछ अगर आपको फुलफिलिंग खाना है और टाइम भी नहीं है तो ये आप बिल्कुल बना सकते हैं। बस हमें डोसा तवा को गर्म करना है। जब तवा गर्म हो जाए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेकिन हाँ गर्म होना चाहिए तवा, और उस पर हम एक कलछी स्प्रेड कर देंगे और घुमाते हुए जो जगह बची हुई है उस पर भी हम फैला देंगे पूरा डोसा बैटर। थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देंगे और लगभग आपको धीमी आंच पर दो से तीन मिनट इसे पकाना है जब तक कि नीचे से क्रिस्प ना हो जाए। सिर्फ एक तरफ से ही सिकना है तो पूरा इसको आप नीचे से ही सेकिए, मतलब आप इसको एक तरफ सिकने में थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। तीन से चार मिनट भी हो जाएगा धीमी आंच पर। फिर उसके बाद आंच को तेज़ कर देना है, मतलब मीडियम टू हाई फ्लेम आप थोड़ी देर से क्रिस्प कर सकते हैं। तो इस तरीके से बढ़िया सा डोसा बनकर तैयार हो जाएगा।
बस इसी मेथड से हम सारे डोसा बनाकर तैयार कर लेंगे। आप इसे कोकोनट चटनी और ग्रीन चटनी या फिर रेड चटनी, टमाटर की चटनी, किसी भी चटनी के साथ खाइए, हर चटनी के साथ ये बहुत अच्छा लगता है ये डोसा। बिल्कुल बहुत टेस्टी, इसका जो टेस्ट होता है ना वो नॉर्मल डोसा से बहुत अलग है। मीन्स सूजी और आलू का जो मेल होता है उसमें टेस्ट बहुत होता है। तो आप बढ़िया सा सिर्फ पाँच मिनट में ये इंस्टेंट बनकर तैयार होने वाला वेजीज Achari dosa आप बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान है। आप सुबह उठिए, टिफ़िन में बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। तो ये क्रिस्पी सा डोसा क्रिस्प करने के लिए आपको दो तीन मिनट हाई फ्लेम कर देना है, बढ़िया सा क्रिस्पी हो जाएगा। नीचे से सिर्फ एक ही तरफ पकाना है, तो क्रिस्पी ज़रूर करिएगा। बहुत अच्छा खाने में लगता है ये रेसिपी। अगर आपको पसंद आती है तो please like, share and subscribe my YouTube channel. And अगर आप फेसबुक पे हैं तो फेसबुक पेज है मेरा Ankita Home kitchen, उसको भी फॉलो करिए। तब तक के लिए बाय बाय।